तो यहाँ पे ये बिल्कुल काम नहीं करेगा और इसमें जो ग्यारह नंबर पिन और बारह नंबर पिन है, उसमें लगाने के बाद ये हमारा बिल्कुल काम करने लगता है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक Electronics. और दोस्तों, यहाँ जो Bluetooth dongle देख रहे हो, इसको जो यूज करने का तरीका है वो किसी भी ऑडियो रिसीवर या किसी भी होम थिएटर या किसी भी एम्पलीफायर में जो USB सॉकेट होता है उसमें अगर हम इसको लगा दे तो ये हमारा ब्लूटूथ सपोर्ट करने लगता है। अगर आपका एम्पलीफायर या होम थिएटर या किसी प्रकार का जो एम्पलीफायर है वो नॉन ब्लूटूथ है, वो ब्लूटूथ में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसके चलाने के लिए आपको USB सॉकेट का जरूरत जरूर पड़ता है। और यहाँ पे जो ये ब्लूटूथ देख रहे हैं दोस्तों, इस ब्लूटूथ चिप का क्या फंक्शन है, इसमें डायरेक्ट हम पाँच वोल्ट देकर डायरेक्ट किसी भी एम्पलीफायर में ऑडियो इनपुट वगैरह लगा दे तो डायरेक्ट इसमें जो है आपका सॉन्ग प्ले हो जाता है। लेकिन इसको प्ले करने के लिए दोस्तों आपको जो है किसी भी प्रकार का USB का सॉकेट आपको खोजना पड़ेगा, तभी ये आपको काम करता है। तो आपने ये जरूर सोचा होगा कि इसको जो है डायरेक्ट एम्पलीफायर में किस प्रकार से Connection करेंगे। जैसे कि इस मॉड्यूल को हम डायरेक्ट किसी एम्पलीफायर में करते हैं बिना USB सॉकेट का, तो इसको जो है किस प्रकार से हम इस एम्पलीफायर में करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो बहुत लोग ऐसे भी इसको जरूर ट्राई किए होंगे, जैसे कि यहाँ पे इसका चार प्रिंट बने होते हैं जो कि माइनस प्लस और डाटा माइनस और डाटा प्लस। तो साइड वाले जो हमारा माइनस और प्लस होता है उसमें हम सप्लाई देकर और बीच वाले को लेफ्ट राइट इनपुट समझकर ऑडियो एम्पलीफायर में हम इनपुट देते हैं। ये बहुत लोग जरूर किए होंगे और देखे होंगे कि ये हमारा काम करता है कि नहीं, लेकिन ये बिल्कुल काम नहीं करेगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे ये क्या होता है कि जैसे भी किसी भी ऑडियो रिसीवर में हम इसको इनपुट करते हैं तो डाटा के जरिए यहाँ पे इसका जो है ऑडियो सिग्नल इसमें इनपुट होता है, तभी ये काम करता है। डायरेक्ट इसको आप एम्पलीफायर में करोगे तो नहीं करेगा। लेकिन आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इसको डायरेक्ट एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट करके दिखाऊंगा बिना किसी भी USB में लगाए हुए। तो चलिए इसको किस प्रकार से इसमें Connection करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दोस्तों इस Bluetooth dongle को खोल लेते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये मेरे यहाँ जो है लगभग पचास से साठ रुपए में मिल जाता है और आपके शहर में ये कितने रुपए में मिलता है दोस्तों आप मुझे कमेंट कर कर जरूर बता सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इसके अंदर वाला जो हिस्सा दोस्तों कुछ इस प्रकार से जो है ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पे एक माइक भी लगा है जिससे आप कॉल रिसीव कर सकते हो, ठीक है, जो कि इस वाले ब्लूटूथ चिप में नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों कि जिस प्रकार से इस ब्लूटूथ चिप को हम इसमें Connection करते हैं किसी भी एम्पलीफायर में, उसी प्रकार से हम इस ब्लूटूथ चिप को किस प्रकार से Connection करेंगे। तो दोस्तों इसका जो Connection है दोस्तों बहुत ही सिंपल है। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा पिन डिटेल्स के बारे में मैं आपको बता दूं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा आईसी का जो हमारा पिन है दोस्तों, यहाँ पे एक साइड से आठ नंबर पिन है और यहाँ पे नौ और दस तो हमारा डाटा माइनस और डाटा प्लस का है, ग्यारह, बारह, तेरह। ये जो तीन पिन है दोस्तों हमारा खाली है। तो यहाँ पे जो बारह और तेरह पिन है दोस्तों वो हमारा लेफ़्ट राइट आउटपुट का है, ठीक है। यहाँ से हमारा डाटा का है, लेकिन यहाँ पे हमारा आउटपुट भी करता है ब्लूटूथ, ठीक है, जो कि इस प्रकार का जो ऑप्शन आता है इसमें यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे लेफ़्ट राइट आउटपुट करता है। ठीक उसी प्रकार से दोस्तों इसमें बारह और तेरह दोस्तों ये हमारा जो है ऑडियो आउटपुट करता है। तो चलिए दोस्तों मैं इसको जो है Connection करके और चेक करके दिखाता हूँ कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। तो यहाँ पे मेरे पास एक तिहत्तर अठासी का एम्पलीफायर बोर्ड है जिसमें आपको चेक करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच है, तो इससे मैं इसको सप्लाई दे दूंगा। तो यहाँ पे जो दोस्तों ज़्यादा प्रिंट है वो हमारा माइनस है और इस साइड से दोस्तों वो हमारा प्लस है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसमें जो है सप्लाई का Connection कर दिया है। आप इसको अलग से भी Connection कर सकते हो या एम्पलीफायर में आपका पावर सप्लाई के लिए जो अठहत्तर जीरो पाँच लगा हुआ है तो आप उससे भी इसको सप्लाई दे सकते हो, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद हम इसमें ऑडियो इनपुट के लिए दोस्तों यहाँ पे हम नहीं लेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया है इसके बारह और तेरह वहाँ से हमारा ऑडियो आउटपुट होता है, तो वहाँ पे हम इसका Connection करेंगे। तो ऑडियो इनपुट के लिए दोस्तों यहाँ पे हमारा एक पोटेंशियोमीटर मैंने लगा रखा है और यहाँ पे मैंने सिर्फ एक वायर निकाल रखा है जो कि ऑडियो इनपुट होता है, जो कि ग्राउंड मैंने नहीं लिया है क्योंकि मैंने इसका जो सप्लाई दिया दोस्तों यहाँ से दिया है, तो इसको ग्राउंड जो है ऑलरेडी इस बोर्ड के जरिए मिल चुका है, ठीक है। तो यहाँ से जो है आप दो वायर निकाल सकते हो, ये तीन नंबर पिन से और यहाँ से। लेकिन मैं आपको चेक करके दिखा रहा हूँ दोस्तों कि ये हमारा काम करता है कि नहीं करता है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे इसमें सप्लाई देता हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पे मैंने सप्लाई दे दिया है और ये मेरे मोबाइल से कनेक्ट हो चुका है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था इसका बारह और तेरह नंबर ये हमारा ऑडियो आउटपुट यहाँ से करता है। तो यहाँ पे जो मेरे पास एम्पलीफायर है उसमें मैंने यहाँ पे एक वायर निकाला है जो कि मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा। तो चलिए हम यहाँ पे इसको चेक करके दिखाते हैं। तो मैंने मोबाइल में सॉन्ग को प्ले कर दिया है और यहाँ पे मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ।
दोस्तों मैंने इसको कहीं अलग से ऑडियो इनपुट नहीं दे रखा है, आप देख सकते हो ये डायरेक्ट यहाँ पे जो है ब्लूटूथ चिप से जो है कनेक्ट हो चुका है। और दोस्तों मैं आपको यहाँ पे जो डाटा माइनस और डाटा प्लस है उसमें भी एक बार मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि इसमें हमारा काम करता है कि नहीं करता है। देख सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे ये बिल्कुल काम नहीं करेगा। और इसमें जो ग्यारह नंबर पिन और बारह नंबर पिन है उसमें लगाने के बाद ये हमारा बिल्कुल काम करने लगता है। तो दोस्तों यहाँ पे बारह और तेरह लेफ्ट और राइट चैनल है, जिस प्रकार से यहाँ पे इस ब्लूटूथ चिप में ऑप्शन होता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको किस बताया कि किस प्रकार से इसका Connection करना है। और दोस्तों आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये ट्रिक आपको पहले से पता था कि नहीं पता था। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।